हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे आलू और सूजी से बहुत ही चटपटा और बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता। तो फटाफट से शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमने दो मीडियम साइज़ के आलू को छील के, धो के और छोटे छोटे पीसेस में कर लिया है। तो अब क्या करेंगे हम, चलते हैं गैस की तरफ़। तो ये हमने कढ़ाई रख ली है। तो कढ़ाई को गरम कर लें और उसके बाद हम इसमें तेल डाल लेंगे। तो दो चम्मच रिफाइंड डाल रहे हैं हम। तो इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। तो जीरे को थोड़ा सा चटकने देंगे, हल्का सा कलर चेंज कर लेंगे और थोड़ा सा हींग भी हम इसमें डाल लेते हैं। तो हींग को भी हल्का सा फ्राई होने देंगे और फिर दो हरी मिर्ची को हमने काट लिया था तो वो हरी मिर्ची भी इसी में डाल देंगे और हल्की सी भून लेते हैं इसे। तो तीनों चीज़ों को अच्छा से, अच्छे से भून लेंगे और गैस को मीडियम पे ही रखेंगे। तो ज़्यादा जलाएँगे नहीं इसको, हल्का सा ही भूनेंगे। तो इसे भूनने के बाद हम क्या करेंगे कि इसमें इसमें और चीज़ें ऐड कर लेते हैं। तो जो आलू हमने काट के रखे हुए हैं तो उसे आलू को हमने पानी निकाल के और इसे आलू को हम इसमें डाल देंगे। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनने वाला है। तो ऐसे करके अगर आप कच्चे आलू से बनाएँगे और उसके बाद ये थोड़ा सा हमारे पास मटर थी तो हम ये मटर भी इसी टाइम पे इसमें डाल देंगे। अगर आपकी उबली हुई मटर हो तो आप बाद में डालें, आलू थोड़ा पकने के बाद, और थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, स्वाद के अनुसार ही डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे तो ये इनके साथ अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। जो हमारी हल्दी भी है तो वो भी अच्छी तरह से आलू के साथ उसमें कोई वो नहीं आने का, कच्चेपन का। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे चार पाँच मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे और गैस को लो पे ही इसे बनाएँगे। तो ये पाँच मिनट हो गए हैं तो हम थोड़ा आलू को चेक कर लेते हैं। तो आलू हमारे पक ही गए हैं लगभग। तो इसको क्या करेंगे, इसमें कुछ चीज़ें और ऐड कर लेंगे। तो ये हमने एक टमाटर काट लिया था, बिल्कुल बारीक काट रखा है छोटे छोटे पीसेस में काट रखा है। तो छोटा साइज़ का टमाटर था और थोड़ा सा हम ये सब्ज़ी मसाला इसमें डाल रहे हैं और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला डाल रहे हैं।
इससे बहुत ही चटपटी सी स्टफिंग बन के तैयार हो जाएगी और इसको सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसको अब ढक के ढक के नहीं पकाएँगे। अब इसको ऐसे ही हम दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही भून लेंगे। अच्छी तरह से टमाटर भी अच्छी तरह से पक जाएँगे। ये आप देखिए तो ये ऐसे करके हमने दो तीन मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ये आधा नींबू का रस डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा अच्छा टेस्ट आएगा हमारे नाश्ते में खट्टा खट्टा सा। तो इसको डाल देते हैं। तो ये हल्के से दो बीज भी इसमें गिर गए हैं। तो इसे निकाल लेते हैं। और थोड़ा सा हमारे पास धनिया की पत्तियाँ हैं तो वो डाल लेते हैं। इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी इसमें और टेस्ट भी कुछ अलग सा हो जाएगा। तो इसको ऐसे करके मिक्स करके और थोड़ा सा इसे मैश कर लेंगे हम ऐसे करके। तो इसी से कर लेंगे हम। आप चाहे तो इसे मैसर से कर सकते हैं। तो हम ऐसे ही इसको एकदम से आलू तो पके हुए हैं तो इसको ऐसे करके करछी से ही इसको मैश कर लेते हैं हल्का सा। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इधर हमने पैन रख दिया है तो पैन में, पैन को हल्का सा गर्म कर लें और उसके बाद इसमें तेल डाल लेंगे। तो दो छोटे चम्मच हम रिफाइंड डाल रहे हैं इसमें। हल्का सा गर्म होने देंगे, उसके बाद थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरे को हल्का सा चटकने देंगे। उसके बाद ये एक कप हमने सूजी ली है तो सूजी हमने बारीक वाली ली है ये। अगर आपके पास ना हो तो आप ग्राइंड कर सकते हैं सूजी को। और उसके बाद हम इसमें दो चम्मच गेहूँ का आटा डाल रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि हमारे नाश्ते की जो बाइंडिंग है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। तो इसको हम अच्छी तरह से थोड़ा भून लेंगे दो मिनट के लिए। तो ऐसे करके और इसे लो फ्लेम पे ही थोड़ा भून लेते हैं, थोड़ा सा खुशबू आने पे फिर हम आगे का काम करेंगे। तो ये दो मिनट हो गए हैं, उसके बाद हम इसमें पानी डाल लेंगे। तो ये दो कप पानी हम डाल रहे हैं, एक कप हमने सूजी ली थी तो दो कप पानी इसमें डाल देंगे। उसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे तो ये बहुत जल्दी ही डो बन के तैयार हो जाएगा। तो ऐसे ही मिक्स करते रहेंगे तो एकदम से डो बन के तैयार हो जाएगा। और कोई भी गुठली भी नहीं रहेगी इसमें, एकदम से स्मूथ सा डो बन जाएगा। बिल्कुल पैन को अलग छोड़ने लग जाएगा तो हल्का सा नमक इसमें डाल लेंगे। उसके बाद इसे मिक्स भी कर लेंगे और ऐसे करके अच्छी तरह से। तो ये आप देखिए बिल्कुल पैन को भी एकदम से छोड़ दिया है और अच्छा सॉफ्ट सा डो बन के बिल्कुल तैयार हो गया है।
तो उसके बाद इसको ढक के रख देते हैं। दो मिनट के लिए इसी में गैस को बंद कर लेंगे और थोड़ी देर इसे इसी में छोड़ देते हैं पैन में, अच्छी तरह से भाप लग जाएगी इसमें। उसके बाद हम दो मिनट के बाद इसे एक बाउल ले लेंगे और उसमें रख लेंगे। तो हल्का सा ठंडा होने देंगे ताकि यह हाथ लगाने लायक हो जाए। तो ये आप देखिए ठंडा हो गया है। तो हल्का हल्का अभी भी गर्म है ये। तो हम इसको अच्छी तरह से मसल लेते हैं। तो ऐसे करके और अच्छी तरह मसल के ये हमने डो बना के एकदम सॉफ्ट सा डो बन गया है। तो उसके बाद हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसको ऐसे आटे की जैसे हम रोटी के लिए, चपाती के लिए लोई निकालते हैं, वैसे ही निकाल के और इसे चपटा कर लेंगे ऐसे हथेली पे रख के। तो ऐसे कर लेंगे, एकदम आसानी से बन जाता है। उसके बाद जो मसाला हमने आलू का बनाया था, आलू मटर का, वो ले लेते हैं और वो इसमें रख लेंगे। तो एक चम्मच और थोड़ा सा और हम रख रहे हैं इसमें। तो इसको हल्का सा दबा लेंगे और उसके बाद इसे ऐसे करके गोल करके बंद कर लेंगे। तो ऐसे करके ये आप देखिए तो ऊपर से अच्छी तरह से बंद कर लें और उसके बाद हल्के हाथ से ही हम इसे घुमाएँगे ताकि ये फटे ना। तो ऐसे गोल हम बना रहे हैं, अगर आप चाहे तो इसकी टिक्की भी बना सकते हैं। ये जहाँ पे हल्का सा फटा हुआ है इसको हम बंद कर देंगे और ऐसे ही बना के सारे तैयार कर लेंगे। तो ये हमने सारे ही तैयार कर लिए हैं। उसके बाद इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था, तो तेल अच्छा गरम होने दे, थोड़ा तेज़ी हो और इसको डाल लेंगे हम। तो तीन ही हम एक बार में बना रहे हैं और गैस को मीडियम पे कर लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल लेंगे ताकि ये ऊपर से भी अच्छी तरह से सिक जाएगा। तो ये आप देखिए तो बिल्कुल भी चिपक भी नहीं रहा है, कोई भी परेशानी नहीं हुई है इसे बनाने में। तो आप कभी भी इसे बना के तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल पाँच मिनट में ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। आप बच्चों के लिए बना सकते हैं, टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या कभी हल्की फुल्की भूख हो तो आप इसको फट से बना के तैयार कर सकते हैं। कोई भी झंझट नहीं है और कुछ भी चीज़ें ऐसी नहीं है कि आपको स्पेशली बाहर से लानी पड़े। तो ऐसे ही हमने पलट उलट पलट करके देखिए आप कितनी करारी करारी लग रही हैं और देखने में ही इतनी टेस्टी लग रहे हैं। तो ऐसे ही दोनों साइड से दो चार बार उलट पलट करके अच्छी करारी बना लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं दोनों साइड से अच्छी तरह से सिक गई है। तो उसके बाद क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। तो हल्का सा साइड में रोक लेते हैं और इसे सारे ही नाश्ते को हम निकाल लेंगे।
तो ऐसे करके और जितना भी हमारे पास बचा हुआ है, वो भी हम सेम ऐसे ही बना लेंगे। थोड़ा ज़्यादा गर्म तेल में ही हम इसको डालेंगे। तो ये आप देखिए हमारे पास थोड़ी सी और बची हुई है, तीन ही बची हुई है और तो वो भी हम ऐसे ही डाल लेते हैं। और ऐसे ही थोड़ी देर छेड़ेंगे नहीं। तो ये आप देखिए बना के हमने तैयार कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। Thank you.